हेलो फ्रेंड्स, niskiskitchen में आपका स्वागत है। आज फिर हाजिर हैं हम एक और नई recipe के साथ। बनाते हैं बची हुई रोटी का चूरमा। अक्सर रोटी सभी के घर में बन जाती है, तो आज हम उनका यूज़ करते हैं। हमने रोटी को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेना है और उसको तोड़ने के बाद हमने इनको मिक्सी के जार में डाल देना है। यह चूरमा हम मिक्सी में बनाएंगे। अब आप इसमें डाल दें थोड़ा सा दूध, ताकि जो हमारी रोटी है वह अच्छी तरह ब्लेंड हो जाए। अब इसमें दूध डालने के बाद आप इसको पीस दें। ये देखिए हमारी जो रोटी है वह पीसकर तैयार हो गई है। अब हमने ले लिया है शुगर पाउडर। शुगर पाउडर की जगह आप इसमें बूरा, जागरी पाउडर या फिर जागरी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अब आप इसको भी इस रोटी में मिला दें और इसको अच्छी तरह मैश कर दें। आप इसमें घी डाल दें। दूध की जगह आप इसमें पूरा घी भी डाल सकते हैं या फिर आप इसमें मलाई भी डाल सकते हैं। अब इसमें डाल दें थोड़ी सी किशमिश। किशमिश डालने के बाद आप इसको मैश कर दें ताकि जो हमारा शुगर पाउडर है वह हमारी रोटी में अच्छी तरह मिक्स हो जाए। चूरमा खाने में बेहद स्वादिष्ट लगता है। अगर आप जब आपका खाना खाने के बाद कुछ मीठा खाने का मन करे तो आप बची हुई रोटी से इस तरीके से चूरमा ट्राई कर सकते हैं। ये देखिए हमने इनको इसको अच्छी तरह मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद आप इसको राउंड शेप में इसके छोटे-छोटे बाउल तैयार कर लें, छोटे-छोटे बॉल्स बना लें। हमने इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लिए हैं और बॉल्स बनाने के बाद अब हम इसमें ऊपर से थोड़ा सा और ड्राई फ्रूट लगाएंगे ताकि यह देखने में और भी ज़्यादा सुंदर लगे और बच्चे इसको शौक से खा लें। हमारे छोटे-छोटे बॉल्स बनकर तैयार हो गए हैं। अब आप इस पे लगा दें ऊपर से थोड़ा सा काजू। अगर आप इसको और ज़्यादा अच्छा बनाना चाहते हैं तो आप इसमें ऊपर से थोड़ा जैम लगा सकते हैं या फिर हनी डाल सकते हैं ताकि बच्चे और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव हों और इसको पसंद से खा लें। हमारा delicious roti churma बनकर तैयार है। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन दबा दें और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए स्क्रीन को टच करें। Thank you.